गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में हम देखेंगे इक्वेशन को सॉल्व करना और फिर जो भी वेरिएबल का जो वैल्यू आता है, जो भी वेरिएबल मतलब A B C X Y Z P Q R जो भी वेरिएबल रहेगा, उसके वैल्यू को पुट करके हम लोग देखेंगे कि हमारा आंसर सही है या नहीं। चेक करेंगे अपने आंसर को कि जो हमारा वेरिएबल का जो वैल्यू आया है वो सही है या नहीं। Solve the equation and check your answer. Solve करेंगे इक्वेशन को और फिर वेरिएबल का वैल्यू पुट करके हम लोग चेक करेंगे कि हमारा वेरिएबल का वैल्यू सही आया या नहीं। First equation is three A plus two is equals to eleven. हमारी इक्वेशन है। तो यहाँ देखिए ये जो प्लस टू है एल एच एस में, लेफ्ट साइड में ये प्लस में है। जब ये लेफ्ट से राइट में आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाता है। That is three is equals to eleven minus two. ये प्लस टू था, इधर आके क्या हो गया, minus two. That is eleven minus two is nine. Three is equals to nine हो गया। अब ए के साथ ये थ्री क्या है, थ्री मल्टीप्लाई में है। जब साइड बदलेगा तो साइन ही बदल जाएगा। तो इधर ही मल्टीप्लाई में है तो इधर आके क्या हो जाएगा, राइट साइड में डिवाइड में हो जाएगा। That is A is equals to nine divided by three. ये क्या हो गया, ए के value A is equals to three. ये थ्री टाइम में, थ्री टाइम्स में डिवाइड हो गया थ्री से। हमारा वेरिएबल के वैल्यू क्या आया, थ्री आया। ये तो हम लोग इक्वेशन को सॉल्व कर लिए। अब हम लोग को क्या करना है कि चेक करना है हमारे आंसर को। चेक करना हमारे आंसर को मतलब ये जो वेरिएबल है हमारा ए, उसके वैल्यू को हम लोग पुट करेंगे, ठीक है। This is called L H S and equal equal to किधर क्या होता है, आर एच एस। तो पहले लिख लेते इधर एल एच एस और इधर क्या है, R H S. Left hand side and right hand side. Left side, left hand side में हमारी इक्वेशन क्या है, three A plus two, three A plus two. R H S में कितना है, इलेवन है। आर आर एच एस में हमारा लेफ्ट राइट हैंड साइड में जो वैल्यू है वो इलेवन है, मतलब एल एच एस में भी इलेवन आना चाहिए, ठीक है। तो इस यहाँ पे जो वेरिएबल है उसमें हम लोग वैल्यू पुट करेंगे। तो यहाँ पे है थ्री ए प्लस टू, मतलब थ्री ए मतलब three multiplied by A, three multiplied by A मतलब ए का वैल्यू क्या है, ए का value is three, that is three into three plus two. A क्यों किए, यहाँ पे थ्री क्यों आया, क्योंकि हमारे ए का वैल्यू क्या आया है, थ्री आया, इसलिए हम क्या किए थ्री ए मतलब three multiplied by A and A is three. तो क्या करें, three into three is nine and nine plus two is eleven. Nine plus two क्या होगा, इलेवन। एल एच एस भी इलेवन आया, आर एच एस भी इलेवन है। These both are equal, so हमारे ये जो आंसर है, वेरिएबल का जो वैल्यू है वो करेक्ट है। See the next equation, nine bracket x minus three is equals to fifty four.
इक्वेशन को हमें सॉल्व करना है पहले। सॉल्व करेंगे, उसके बाद अपने आंसर को हम चेक करेंगे, ठीक है? तो यहाँ पे दो मेथड है सॉल्व करने का, या फिर ब्रैकेट के बाहर ये नाइन जो है, वो दोनों नंबर से मल्टीप्लाई होगा, या फिर इस नाइन जो मल्टीप्लाई में है ब्रैकेट से, उसको हम लोग राइट साइड में लाकर डिवाइड में रख सकते हैं। तो we can write it x minus three is equals to fifty four divided by nine. क्यों डिवाइड हो गया? क्योंकि ये जो एक्स सॉरी जो नाइन है वो एक्स माइनस थ्री के साथ किस किस चीज़ में है? मल्टीप्लाई में है। ब्रैकेट के बाहर जो नंबर रहता है और बीच में अगर कोई साइन नहीं है तो उसको हम क्या बोलते हैं कि मल्टीप्लाई में है। तो नाइन जो है वो मल्टीप्लाई में है तो राइट साइड में आकर क्या हो जाएगा? डिवाइड में हो जाएगा। That is fifty four divided by nine हो जाएगा। तो कितना हो जाएगा? फिफ्टी फोर जब डिवाइड होगा नाइन से कितने टाइम्स में डिवाइड होगा? सिक्स टाइम्स में। फिर इधर देखिए, यहाँ पे हमें वेरिएबल का वैल्यू निकालना है तो ये माइनस थ्री है इधर। लेफ्ट में ये थ्री जो है वो माइनस में है, जब राइट में आ जाएगा तो क्या हो जाएगा वो? प्लस में हो जाएगा। That is x is equals to six plus three, that is x is equals to nine. X का वैल्यू कितना आ गया? नाइन आया। अब इसी चीज़ को हम चेक करेंगे। L H S R H S. L H S में हमारा क्या है? Nine bracket x minus three, nine x minus three और आर एच एस में क्या है? फिफ्टी फोर। मतलब हमें जब राइट में फिफ्टी फोर है तो लेफ्ट में भी हमें क्या लाना है? फिफ्टी फोर ही लाना है। तो यहाँ नाइन है, ब्रैकेट एक्स का वैल्यू पुट करेंगे हम लोग। एक्स का वैल्यू कितना है? X is nine, that is nine minus three. पहले ब्रैकेट के अंदर काम करते हैं, ब्रैकेट का काम करेंगे तो क्या होगा? Nine nine minus three is six. यहाँ पे देखिए जब ब्रैकेट है और ब्रैकेट के बाहर कोई नंबर रहता है और कोई साइन नहीं रहता है बीच में तो उसको हम क्या बोलते हैं कि वो मल्टीप्लाई में है। तो nine into six is fifty four. यहाँ एल एच एस में भी फिफ्टी फोर आया, आर एच एस भी फिफ्टी फोर है, मतलब जो हमारा जो ये यहाँ पे वेरिएबल का जो वैल्यू आया है नाइन, वो हमारा सही है। एल एच एस और आर एल एच एस और आर एच एस जब इक्वल आ जाए तो हमारा वेरिएबल का वैल्यू क्या होता है, वो सही होता है। See the next three by four is equals to three x by eight minus three by two. यहाँ पे जो हमारा वेरिएबल है वो राइट में है, ज़्यादातर हम ट्राई करते हैं कि अपने वेरिएबल को हम लेफ्ट में रखें। तो यहाँ पे इक्वल्स टू का साइन है तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं three x by eight minus three by two is equals to three by four. अब इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो ये यहाँ पे जो थ्री बाई टू फ्रैक्शन है वो लेफ्ट में माइनस में है, जब वो राइट में आ जाए तो क्या हो जाएगा, वो प्लस में हो जाएगा। That is three x by eight is equals to three by four पहले है तो थ्री बाई फोर ही लिखेंगे, ये माइनस इधर है तो इधर है क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, that is plus three by two.
यहाँ पे फ्रैक्शंस जो है डिनोमिनेटर डिफरेंट है, three by four and three by two, denominators different है। तो इसको हम पहले एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आएगा फोर और टू का फोर, यहाँ वन से मल्टीप्लाई होगा तो थ्री प्लस यहाँ टू से मल्टीप्लाई होगा तो ऊपर भी टू से, that is three into two is six. ये हो जाएगा क्या, three x by eight is equals to three plus six is nine by four. ठीक है, अब ये देखिए, अब यहाँ पे जो थ्री बाई एट फ्रैक्शन है वो ए एक्स के साथ किस चीज़ में मल्टीप्लाई में है, जब वो राइट साइड में आ जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। That is x is equals to nine by four divided by three by eight. Three by eight जो था वो एक्स के साथ मल्टीप्लाई में था, जब राइट में आया तो क्या हो गया, डिवाइड में हो गया। तो डिवाइड का रूल क्या है कि डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई में बदलते हैं और ये ऊपर वाला नीचे, नीचे वाला ऊपर, तो हो जाएगा क्या एट बाई थ्री, रेसिप्रोकल हो जाता है। अब कुछ कट रहा है तो काट देते हैं नंबर्स को, ये फोर के टेबल वन बार में, ये फोर के टेबल में टू बार में, टू टाइम्स में, ये फोर के थ्री के टेबल में one time, this is three के टेबल में three times, that is three into two is six and one into one is one. Six by one को हम लोग क्या लिख सकते हैं, सिक्स लिख सकते हैं। एक्स का वैल्यू क्या आया, सिक्स आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे कि अपने ये वैल्यू को, एक वेरिएबल को, वेरिएबल के वैल्यू को चेक करेंगे, that is L H S and R H S को इक्वल करेंगे। ठीक है, यहाँ पे एल एच एस क्या है हमारा, थ्री बाई फोर है, या फिर हम लोग लिख सकते हैं three x by eight minus three by two भी, ज़रूरी नहीं कि थ्री बाई फोर है तो थ्री बाई फोर ही लिखे, यही लिखते हैं three x three by eight x minus three by two, और राइट में क्या है, राइट में थ्री बाई फोर। ये हम लोग क्यों किए, क्योंकि यहाँ पे बीच में इक्वल्स टू का, इक्वल्स का साइन है, तो हम लोग राइट को लेफ्ट में ला सकते हैं और राइट लेफ्ट को राइट में भी ला सकते हैं। एक्स के वैल्यू को पुट करेंगे, that is three के साथ ये क्या है, में मल्टीप्लाई में, that is three into x का वैल्यू क्या आया, सिक्स आया है, माइनस थ्री बाई टू, ये डिवाइड हो रहा है, या फिर इसको मल्टीप्लाई करके भी लिख सकते हैं या फिर इसको स्मॉलेस्ट टर्म में भी कर सकते हैं। ये टू के टेबल में थ्री टाइम्स और ये टू के टेबल में four times, that is three into three is nine and this is four. Nine by four minus three by two, denominators are different, denominator यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो फोर आ गया, यहाँ नाइन ही रहेगा, थ्री में टू में से मल्टीप्लाई करेंगे फोर लाने के लिए टू से, तो ऊपर भी टू से, that is six, क्या हो जाएगा ये three by four. L H S भी three by four, R H S भी थ्री बाई फोर।
जब L H S is equals to R H R H S हो गया तो मतलब जो हमारा वेरिएबल है वेरिएबल का वैल्यू सही है। I hope students that you have understood this method solve the solving the equation and checking our answer. And your homework will be that you will be solving self practice 7g. That's all for today. Thank you.